आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे idfc first bank के बारे में, जहाँ पे देखेंगे idfc first bank में अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है, जो आप ध्यान दे सकते हो। और आज के दिन परफॉर्मेंस हमें क्या देखने को मिला, आज के दिन की अगर हम बात करेंगे तो टोटल क्वांटिटी कितने ट्रेड हो, जहाँ से यहाँ पर डिलीवरी में कितना उठाया गया दोस्तों क्वांटिटी, उसके भी ऊपर हम बात करने वाले हैं इसी वीडियो में। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। एंड अभी तक आपने अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बाकी आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। शुरुआत करते हैं वीडियो को। This video is only for education purpose. Video में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है। बात करेंगे यहाँ पे आज के दिन यहाँ पे तीन परसेंट से भी ऊपर का गिरावट जो है स्टॉक में आपको देखने को मिला। ऑल टाइम पे थोड़ा सा हम यहाँ पे नज़र डालने की कोशिश करेंगे। देखेंगे ऑल टाइम पे यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का लगभग यहाँ पे हाई लगा चुका है और बीस रुपये से भी कम का लो लगा चुका है ऑल टाइम पे। आप देखेंगे यहाँ पे लगातार स्टॉक में हमें तेज़ी देखने को मिल रहा था। आप देखेंगे यहाँ पे अप्रैल से 2023 में ही अप्रैल से लगातार तेज़ी देखने को मिल रहा था। आप कह सकते हो अप्रैल से लेकर और यहाँ पे अगर देखा जाए तो सितंबर तक यहाँ पे सत्तर परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी हमें दिखाया है स्टॉक लगभग। आप देख सकते हो सत्तर परसेंट से भी ऊपर का अप्रैल टेन से सितंबर इलेवन तक आप देख सकते हो सत्तर परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी दिखाया। फिर अभी थोड़ा हमें डाउन देखने को मिल रहा है। जैसे कि आपको पता है कि कोई भी स्टॉक हो जहाँ पे अगर लगातार तेज़ी कहीं ना कहीं अगर हमें देखने को मिले तो एक गिरावट भी होता है वहाँ पे, चाहे वो प्रॉफिट बुकिंग के चलते हो या फिर कह सकते हो किसी न्यूज़ के चलते हो। यहाँ पे कुछ न्यूज़ भी निकल के आ रहा है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे idfc first bank और I D F C finance जो भी यहाँ पे मर्जर का कुछ न्यूज़ भी निकल के आ रहा है, उसके भी ऊपर डिटेल में हम कभी किसी वीडियो में जो है बात करने की कोशिश करेंगे डेडिकेटेड वीडियो में। फिलहाल अगर हम बात करेंगे इस स्टॉक के बारे में जो भी है, तो कोई भी स्टॉक हो मार्केट में अगर यहाँ पे तेज़ी लगातार है तो कहीं ना कहीं गिरावट भी थोड़ा सा हमें देखने को मिलता है। प्रॉफिट बुकिंग के चलते हो सकता है गिरावट हमें देखने को मिलता है काफ़ी सारे स्टॉक में, जैसे कि इरेडा में हमें देखने को मिला, ज़बरदस्त यहाँ पे हमें तेज़ी देखने को मिलता था, बट एक प्रॉफिट बुकिंग के चलते एक ही दिन में हमें लोअर सर्किट लगता हुआ दिख गया था और उसके बाद से कह सकते हो थोड़ा इधर उधर चल रहा है, फिर तेज़ी देखने को मिला। फिर आज के दिन हमें जो है काफ़ी सारे स्टॉक में गिरावट देखने को मिला। वहीं अगर हम बात करेंगे काफ़ी सारे स्टॉक में आज के दिन गिरावट देखने को मिला और यहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को मिला इसी स्टॉक में अगर हम बात करेंगे। और फिलहाल जो भी स्टॉक में तेज़ी रहता है तो वो तेज़ी अब कितना रहे, हंड्रेड परसेंट का तेज़ी हो या फिर कह सकते हो दो सौ परसेंट का तेज़ी हो लगातार, हो सकता है बीस परसेंट का तेज़ी हो लेकिन दो परसेंट का गिरावट हो, हो सकता है पचास परसेंट की तेज़ी के बाद दस परसेंट का गिरावट हो, बट गिरावट जो है होता है वो प्रॉफिट बुकिंग के चलते हो या फिर किसी और रीज़न के चलते हो, बट प्रॉफिट बुकिंग के चलते भी गिरावट होता है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे बड़े बड़े जब इन्वेस्टर्स यहाँ पे एंटर होते हैं और एग्जिट करते हैं तो कह सकते हो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स मान लो पचास पे एंटर हो गए और एकदम सौ के प्राइस पे उन लोगों ने एग्जिट किया, तो कह सकते हो बड़ा बल्क में क्वांटिटी जब यहाँ पे ट्रेड होता है, एग्जिट होता है, तो कह सकते हो गिरावट जो है हमें देखने को मिलता है। और वहीं लोग क्या करते हैं जो न्यू बिगिनर्स लोग होते हैं दोस्तों, अगर हम बात करेंगे मार्केट में जो नए नए आए हुए हैं, जब ऐसे मार्केट एकदम फ्लैट ट्रेड कर रहा होगा तो उसमें बाई नहीं करेंगे। मार्केट में जब कोई भी स्टॉक हो अगर फ्लैट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है और फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है स्टॉक का, तो कह सकते हो वहाँ पे एक बाई करने का काफ़ी बड़ा चांस बनता है। जैसे I R F C में था आज से कुछ अगर हम बात करें यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस के टाइम में यहाँ पे लगातार कुछ साल में कह सकते हो लगातार एक साल लगभग लगभग यहाँ पे एक फ्लैट ट्रेड हुआ बीस पच्चीस रुपये के अंदर। और उसके बाद मतलब कंपनी तो ऑलरेडी यहाँ पे प्रॉफिट में था और प्रॉफिट कर रहा था क्वार्टर बेसिस पे, ईयर बेसिस पे, बट वो तेज़ी हमें देखने को नहीं मिल रहा था स्टॉक में। तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा रेंज बन रहा था बाई करने का, और जिन लोगों ने बाई किया आज देख लो पाँच परसेंट लगभग लगभग पाँच गुना रिटर्न में होंगे, सौ रुपये के आसपास जो है स्टॉक यहाँ पे पहुँच गया था। वहीं पे अगर हम बात करेंगे तो कहीं ना कहीं काफ़ी लोग ऐसे करते हैं कि ये पीक पे बाई करते हैं और यहाँ से जब प्रॉफिट बुकिंग के चलते गिरावट होता है तो फिर कहते हैं यहाँ पे एग्जिट कर लेते हैं, और फिर जब यहाँ से ऊपर जाता है तो फिर कहते हैं हम लोग यहाँ पे गलती कर दिया एग्जिट करके, या फिर फिर यहाँ पे ले लेते हैं, फिर यहाँ पे नीचे आएगा, फिर वहीं रहता है। तो कहीं ना कहीं आपको इंटर कब होना है मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही वीडियोज़ में बता चुका हूँ, और आप अगर फॉलो करते आ रहे हो हमें पहले से ही तो आपको पता होगा। बाकी जो भी करना है अपने रिस्क पे, वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है। मेरा जो ओपिनियन है मैं आपको बताता हूँ, और आपका जो करना है अपने हिसाब से वो कीजिए। This video is only for education purpose. बात करेंगे कुछ और इन्फॉर्मेशन के बारे में, जिसे अगर हम देखेंगे यहाँ पे कि क्या चीज़ें अभी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आज के दिन की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो तीन परसेंट से भी ऊपर का हमें गिरावट जो है I D F C first bank में देखने को मिला। मार्केट क्लोज होने के बाद भी सेल में क्वांटिटी लगा हुआ है four thousand eight hundred and two quantity sell side में लगा हुआ है। और अगर हम बात करेंगे टोटल क्वांटिटी तीन करोड़ संतानवे लाख अंठावन हज़ार सात सौ अठासी क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ, जिसमें से एक करोड़ अंठावन लाख पैंसठ हज़ार छः सौ चालीस डिलीवरेबल क्वांटिटी है। और जहाँ पे thirty nine point nine zero percent का डिलीवरेबल क्वांटिटी ट्रेड होते हुए आज के दिन हमें यहाँ पे दिखा, जो कि लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास आता है दोस्तों। अगर हम बात करें तो डिलीवरेबल क्वांटिटी आज के दिन ट्रेड हुआ, तो कह सकते हो डिलीवरी में बाइंग हमें जो है देखने को मिला है, वो अलग की बात है। बट यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो कह सकते हो कि काफ़ी सारे ऐसे भी स्टॉक है जहाँ पे मार्केट में पचास परसेंट से भी ऊपर का बाई देखने को मिल रहा है, बट चालीस परसेंट भी कोई कम नहीं है अगर देखा जाए तो। कहीं ना कहीं यहाँ पे माल उठते हुए हमें दिख रहा है, मतलब बाई होते हुए दिख रहा है। और जो भी अगर हम बात करें यहाँ पे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे, देख लेते हैं अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए लेवल्स क्या बन रहा है, उसके ऊपर थोड़ा सा हम यहाँ पे नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डाउन साइड के लिए लेवल क्या बन रहा है। अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है किस लेवल पे आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे I D F C first bank में और भी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले डाउन साइड के लिए लेवल, अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है सबसे पहला लेवल किस लेवल पे आप ध्यान दे सकते हो, वो यहाँ पे 86 का लेवल रहेगा, सबसे पहला सपोर्ट लेवल। और बाकी दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो आज का पूरा जो मार्केट हमें गिरता हुआ दिखा है यहाँ पे इंडेक्सेस की अगर हम बात करेंगे जो निफ्टी फिफ्टी है और बैंक निफ्टी है, एक बजे के बाद जो है काफ़ी मतलब गिरावट तो लगातार ऐसे हमें देखने को मिल रहा था ऐसे, बट एक बजे के बाद कह सकते हो एकदम ऐसे गिरावट हो गया। तो उसके भी ऊपर थोड़ा सा हम यहाँ पे देखेंगे बैंक निफ्टी और निफ्टी का ट्रेड क्या हमें आज के दिन देखने को मिला, और फिलहाल उससे हम कंपेयर करेंगे स्टॉक का जो भी है, मतलब स्टॉक काफ़ी सारे स्टॉक में ऐसे मैंने नोटिस किया आज के दिन कि एक बजे के बाद ऐसे एकदम से एक बार एक बाइक मार्केट जो है अगर हम देखेंगे तो एकदम से गिरावट में चला गया। अगर हम बात करेंगे तो धीरे धीरे गिरावट हो ही रहा था, बट एक बजे के बाद काफ़ी बड़ा गिरावट में हमें मार्केट जाते हुए दिखा। फिलहाल अगर हम बात करेंगे अगला लेवल नेक्स्ट लेवल क्या है डाउन साइड के लिए जो यहाँ पे देखेंगे गिरावट अगर आपको देखने को मिलता है तो नेक्स्ट लेवल कुछ इतना पे ध्यान दीजिएगा, जो कि है यहाँ पे 84.30 का लेवल, अगर इसको ये ब्रेक करता है तो। और उसके बाद लास्ट जो लेवल रहेगा डाउन साइड में जो आप ध्यान दे सकते हो, अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है और ज़्यादा तो वो कुछ लेवल हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, देख लेते हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए, जो कि लेवल कुछ इतना का यहाँ पे रहेगा। आप देखेंगे यहाँ पे कुछ ये वाला लेवल 82.60 का लेवल, 82.65 जो भी कह सकते हो। तो ये कुछ लेवल से जो कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में आप ध्यान दे सकते हो। अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर आपको गिरावट देखने को मिलता है इस स्टॉक में, अगर हम बात करेंगे तो वहीं पे देखेंगे अप साइड के लिए लेवल क्या बन रहा है, यानी अगर आपको तेज़ी देखने को मिलता है किस लेवल पे आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला जो लेवल रहेगा अप साइड के लिए दोस्तों, अगर हम बात करेंगे वो कुछ इतना का लेवल रहेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो 88.70 का लेवल। इसको अगर ये ब्रेक करता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है, इसको अगर ये ब्रेक करता है नेक्स्ट लेवल आप कुछ इतना पे ध्यान दे सकते हो, जो कि है 90.50 का लेवल। और इसको भी अगर ये ब्रेक करता है तो फिर लास्ट में कुछ ये लेवल रहेगा, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे 92.32 का लेवल, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो 92 का लेवल पूरा। और बाकी दोस्तों आज के लिए कुछ इतना ही, और यही कुछ लेवल्स है जो कि अगले ट्रेडिंग सेशन में आप ध्यान दे सकते हो अगर हम बात करेंगे IDFC first bank में। और ये कुछ लेवल्स आप यहाँ पे देख लीजिए, ये कुछ लेवल्स हैं। बाकी थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे आज के दिन में क्या देखने को मिला पूरा मार्केट में, तो पहले IDFC first bank की अगर हम बात करेंगे तो कह सकते हो एक गिरावट जो है लगातार हमें देखने को मिल रहा था, आप देखेंगे यहाँ पे। बट हाफ डे के बाद, यानी अगर हम बात करेंगे लगभग एक बजे के बाद स्टॉक में लगातार काफ़ी बड़ा गिरावट जो है देखने को मिला। और ऐसे ही काफ़ी सारे स्टॉक को मैंने नोटिस किया यहाँ पे, एक तो गिरावट ऐसे देखने को मिल रहा था वो अलग की बात है, बट एकदम से बड़ा मार्केट जो ढहाना क्या कहते हैं, एकदम से बड़ा गिरावट हो जाए तो वो हमें एक बजे के बाद यहाँ पे मार्केट में देखने को मिला। और पूरा अगर हम बात करें इंडेक्सेस के, तो बैंक निफ्टी पहले आप देखेंगे कि कह सकते हो यहाँ पे ये भी वैसे ही हमें देखने को मिला परफॉर्मेंसेस का, एक बजे के बाद ही एक गिरावट जो है कह सकते हो भारी हमें देखने को मिला। उसके पहले थोड़ा थोड़ा रिकवर कर रहा था, गिरावट हो रहा था, एक कह सकते हो एक रेंज में कर रहा था, एक आप देखेंगे यहाँ पे ऐसे, बट फिर बड़ा गिरावट जो है देखने को मिला एक बजे के बाद। बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी का, तो यहाँ पे भी वही हमें देखने को मिला, लगभग एक परसेंट से भी ऊपर, एक डेढ़ परसेंट के आसपास, one point four one percent का गिरावट जो है स्टॉक में हमें देखने को मिला, जो कि देखेंगे एक बजे के बाद भी यहाँ पे भी हमें कह सकते हो एक बड़ा सा गिरावट, एक उसके पहले तो थोड़ा थोड़ा गिरावट हो रहा था और रिकवर रिकवरी मतलब कह सकते हो दे रहा था, बट एकदम से जो बड़ा सा गिरावट है वो हमें एक बजे के बाद देखने को मिला। और फिर जो प्रीवियस क्लोज था देखेंगे ये, ये वाला जो लाइन हमें देखने को मिला, डॉट डॉट जो लाइन है ये प्रीवियस क्लोज है, और प्रीवियस क्लोज को यहाँ पे ब्रेक कर दिया अगर हम बात करेंगे तो एक बजे के बाद, अगर यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी की अगर हम बात करें। फिलहाल दोस्तों आज के लिए कुछ इतना ही। वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, जो भी मैंने लेवल्स बताया लेवल्स पे आप अगले ट्रेडिंग सेशन में ध्यान दे सकते हो जो भी है। और आपने कितना पे इन्वेस्टमेंट किया है IDFC first bank में और कितने के प्रॉफिट या फिर लॉस में चल रहे हैं नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, मेरे कहने पे या फिर किसी और के कहने पे डायरेक्ट आंख बंद करके इन्वेस्ट मत कीजिए। अपने आप से स्टडी कीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है, अदरवाइज इग्नोर इट। चलिए आज के लिए कुछ इतना ही, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye. This video is only for education purpose.